दूस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक तो बनता है तो जरूर मेरे वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और अगर आप मेरे रेसिपी इसके बारे में कुछ जानना चाते हैं तो आप मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजें क्य याने की एक लीटर और पाव लीटर पानी बॉइल हो रहा है हम उसमें वन फोट टी स्पून केवडा एसेंस डालेंगे हम इसमें एक चुट की जर्दे का कलर भी डालेंगे हमने यहां पर औरेंज कलर यूज किया है आप चाहें तो यलो भी यूज कर सकते हैं फ्लेम को हमने हाई किया है अच्छी तरह से हम बॉइल होने देंगे इस तरह से जब इसमें अच्छा सा बॉइल आ जाएगा हम इसमें चावल डाल देंगे हमने यहां पर एक कप चावल यूज किये हैं याने की 200 ग्राम चावल हमने यहां पर बासमती चावल यूज किये हैं एक घंटे पहले हमने बॉश करके इन्हें भिखाया था और फिर हमने इसका पानी फैक दिया है हाई फ्लेम पर 5-7 मिनिट हमने चावल को बॉइल किया है हम चावल को चेक करेंगे क्योंकि हम चावल को बस 80% पकाएंगे ज्यादा नहीं पूरी तरह से नहीं पकाना है 80% पकाना है हमने यह तूट जा रहे हैं आसानी से हमने फ्लेम को बन कर दिया है हम चावल को चावल को चान लेंगे गरम पानी से तुरंद अलग कर लेंगे एक ब्रॉड बर्तन में हम तीन टेबल स्पून प्यॉर घी डाल देंगे घी गरम हो चुका है हम इसमें 4-5 हरी लाइचिया और 2 लॉंग डाल देंगे लॉंग ज्यादा नहीं डालना है हमें बस 2 लॉंग काफी है एक मिनिट के बाद हम इसमें चावल लाइड कर देंगे जिनने हमने पानी से चान कर रखा है हलके हातों से बस एक बाद चलाएंगे हम अब इसमें शकर आड कर देंगे हम इसमें एक कप शकर आड कर रहे हैं क्योंकि हमने इसमें एक कप चावल आड किया है याने की तकरीबन 200 ग्राम शक्कर हमने एक टेबल स्पून बादाम चॉप करके एक टेबल स्पून पिस्ता, एक टेबल स्पून काजु और एक टेबल स्पून किश्मिश लिए हैं ये सब भी डाल रहे हम हमने थोड़ा सा गानिशिंग के लिए अलग निकाल कर रखा है हम इसमें वन फोट कप के करीब मावा भी आइड कर रहे हैं यह अप्शनल है अगर आप नहीं चाहते तो नहीं डालें लेकिन अगर हम दावतों वाला जर्दा बना रहे हैं तो यह डालना है हमें यह मावा हमने घर पर बनाया है यह बड़ी आसानी से घर पर बन जाता है सस्ता और हाईजीनिक भी पड़ता है अगर आप चाहते हैं कि मैं घर के मावे की रेसिपी अपलोड करूँ तो आप प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में लिख कर बताएं थोड़ी सी जाफरान भी डालेंगे हम यह ऑप्शनल है आप नहीं चाते तो नहीं डालें इससे खुश्बू अच्छी आती है लो टू मीडियम फ्लेम रखके हम इसे पकाएंगे 5-7 मिनिट बाद में इसे चेक करेंगे हम इसे चेक करेंगे हलके हातों से हम इसे चलाएंगे शकर मेल्ट हो चुकी है हम इसे अभी डम पर रख देंगे बिलकुल लो फ्लेम पर हम 10-12 मिनिट इसे पकने देंगे यह बहुत अच्छी तरह तयार हो जाएगा हमने इसे 10 मिनिट के लिए दम पर रख दिया था हम फ्लेम को बन कर रहे हैं और हम इसे ड्राइफ फ्रूट्स टाल कर सर्फ करेंगे दोस्तों मेरी आपसे गुजारेश है कि आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इस बेल बटन को भी याद से दबा दें जब आप इस बेल बटन को दबाएंगे तो आपको तीन उप्षिन्गे मिलेंगे All, Personalized और None आपको All पे क्लिक करना है अगर आप All पे क्लिक नहीं करेंगे तो आपको मेरे सारे नोडिफिकेशनस नहीं मिलेंगे तो ध्यान रहे, All पे क्लिक करना है